Hi guys, this is Prashant Mistry and welcome to my channel. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Beta alanine के बारे में। ये एक ऐसा अमाइनो एसिड है जो आपके प्रोटीन सिंथेसिस में तो काम करता नहीं है, लेकिन परफॉर्मेंस एनहांस करने के लिए काफ़ी लोग इसे यूज़ करते हैं और ये आपको प्री वर्कआउट में काफ़ी मिलेगा। तो आज हम इस वीडियो में बेसिकली Beta alanine पे बात करेंगे कि Beta alanine है क्या और कैसे काम करता है और इसके क्या डोजेज होने चाहिए ताकि आपका जो परफॉर्मेंस है वो एनहांस हो सके। ये जो Beta alanine जो है ये है नॉन प्रोटियोजेनिक अमाइनो एसिड, मतलब ये प्रोटीन सिंथेसिस में काम नहीं करता है। ये जनरली आपका लीवर प्रोड्यूस करता है। ये जनरली आपको मिलता है जैसे मीट में, बीफ में, मतलब जो भी नॉनवेज हम चीज़ें खाते हैं उसमें हमें ये मिलता है। तो जब भी हम इसे खाते हैं तो ये कन्वर्ट हो जाता है कार्नोसिन में। तो कार्नोसिन है क्या? जनरली ये क्या होता है, जब भी आप Beta alanine एक अमाइनो एसिड बोल सकता हूँ मैं, उसके साथ जब वो अटैच हो जाता है उसको बोलते हैं हम हिस्टाडाइन। जब वो उसके साथ अटैच हो जाता है तो वो एक मॉलिक्यूल को फॉर्म करता है, उसे बोलते हैं हम कार्नोसाइन। और ये कार्नोसाइन जो है ये जनरली एसिड को बफर करता है। जब भी हम ट्रेनिंग करते हैं तो हमारा हमारे जो बॉडी में हाइड्रोजन आयन रिलीज होते हैं, तो ये हाइड्रोजन आयन के साथ बाइंड होके आपके जो पीएच लेवल होता है उसे हम बोलते हैं पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, उसे कम करता है और उसके वजह से ही आपका जो एंड्योरेंस लेवल जो है वो बढ़ता है। आप काफ़ी देर के लिए एक्सरसाइज कर पा, पाते हो, वो इसलिए क्योंकि आपकी बॉडी फटीक होती ही नहीं है, और बॉडी अगर फटीक नहीं होगी तो आप ज़्यादा से ज़्यादा देर के लिए आप एक्सरसाइज कर पाते हो। तो ये जो चीज़ है, ये जो Beta alanine जो है, ये आपको प्री वर्कआउट में इसलिए ऐड किया जाता है कि आपका जो परफॉर्म परफॉर्मेंस जो है, आपका जो एंड्योरेंस जो है वो बढ़ सके। कार्नोसाइन जो है वो आपके मसल्स के अंदर भी प्रोड्यूस होता है और आपके और भी ऑर्गन्स है उसमें भी प्रोड्यूस होता है। बहुत सारे एथलीट जैसे स्विमर हुए, रनर्स हुए, वो इसे कंज्यूम करते हैं क्योंकि अपने परफॉर्मेंस को एनहांस कर सके। Beta alanine जो है वो एंटी एजिंग के लिए भी यूज़ करते हैं, because obviously जब Beta alanine लेते हैं तो कार्नोसिन में फॉर्म होता है। कार्नोसिन जो होता है it's a powerful antioxidant. क्या होता है, जब हम प्रोटीन में कभी भी एरर आता है प्रोटीन मेटाबॉलिज्म में, तो वो जो एक्यूमुलेट हो जाते हैं, वो जो ऑल्टर प्रोटीन जो होते हैं वो एक्यूमुलेट हो जाते हैं आपके बॉडी में और वो ही स्ट्रांगली एसोसिएट करते हैं आपके एजिंग से। तो ये एजिंग प्रोसेस को रोकने के लिए भी जो Beta alanine है उसे यूज़ किया जाता है because it's a powerful antioxidant. तो ये भी इसका एक बेनिफिट है। इसके एडवर्स इफेक्ट भी है, जैसे हम बोलते हैं पैरेस्थीसिया, जैसे टिंगलिंग की फीलिंग आती है जब भी आप लेते हो तो, लेकिन ये हार्मफुल नहीं होता है। लेकिन लोग क्या करते हैं, इसे लेते नहीं है because उन्हें अनकंफर्टेबल अनकंफर्टेबल लगता है ये जो टिंगलिंग की फीलिंग है, इसलिए वो इसे यूज़ नहीं करते। लेकिन जो ये साइड इफ़ेक्ट इसका जो है ये हार्मलेस है, ये हार्मफुल है नहीं। Beta alanine लेने के कुछ स्टैंडर्ड डोजेस भी है, जैसे लोग बिटवीन थ्री टू फाइव ग्राम लेते, कोई सिक्स ग्राम भी लेते हैं, लेकिन इतने डोजेस से आपको टिंगलिंग की फीलिंग आती है तो लोग जिसे टिंगलिंग की फीलिंग नहीं चाहिए होती है वो लोग कम डोजेस भी लेते हैं, between you know zero point eight to two gram के आसपास लेते हैं ताकि वो टिंगलिंग की फीलिंग नहीं आए। लेकिन अभी ऐसे कुछ फॉर्मुलेशन भी निकले हैं जिसमें Beta alanine ज़्यादा है लेकिन आपको टिंगलिंग की फीलिंग नहीं मिलेगी। तो गाइज़ ऐसा है कि आप Beta alanine ले सकते हो और जो टिंगलिंग की फीलिंग आती है उसे आप डरो मत क्योंकि वो हार्मलेस है, तो आप उसे ले सकते हो। लेकिन फिर भी अगर आप कोई सप्लीमेंट्स लेते हो तो मैं चाहूँगा आप अपने फिजिशियन से पूछो, डॉक्टर से कंसल्ट करो और सप्लीमेंट्स लो, ताकि आपको सप्लीमेंट्स के बारे में प्रॉपर पता चले आप क्या ले रहे हो और अंदर क्या उसके इफ़ेक्ट होने वाले हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको जाननी बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना ज़रूरी है। तो गाइज़ ये मेरा एक छोटा सा वीडियो था, अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।